तो हाय दोस्तों, आज मैं बताने वाला हूँ, अगर आप paytm के थ्रू बिजली बिल पे करना चाहते हैं, electricity bill आप पे करना चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हैं paytm से। आज मैं इसी के बारे में बताया हूं दोस्तों। और इससे पहले anil tech के चैनल पर नया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन घंटी को प्रेस करना, जिससे आने वाला नोटिफिकेशन आपके पास आता रहेगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो सबसे पहले हमें paytm पर क्लिक कर लेना है। और आज मैं फ़ोटो पिक करके बता रहा हूँ, क्योंकि जब मैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहा था तो जो वीडियो है ये सपोर्ट नहीं कर रहा था, ब्लैक ब्लैक आ जा रहा था, इसीलिए मैं आज का जो वीडियो है ये फ़ोटो पिक करके बता रहा हूँ आपको। तो सबसे पहले हमें paytm पर क्लिक कर लेना है। इसके बाद आप देख सकते हैं नीचे तरफ electricity bill का ऑप्शन है। अगर आपको electricity bill का ऑप्शन नहीं दिखाई दे तो नीचे तरफ आप देख सकते हैं व्यू मोर का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। इसमें electricity bill का ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस पर क्लिक करके आप आ सकते हैं। electricity bill पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है। आप देख सकते हैं, मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। इसके बाद आप देख सकते हैं electricity bill payment. इसके बाद नीचे आप देख सकते हैं इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड का ऑप्शन है। इसके बाद इसके नीचे आप देख सकते हैं अपार्टमेंट का ऑप्शन है। इसके बाद आप देख सकते हैं सेलेक्ट स्टेट का ऑप्शन है और इसके नीचे आप देख सकते हैं सेलेक्ट बोर्ड का ऑप्शन है और इसके नीचे आप देख सकते हैं बीपी नंबर का ऑप्शन है। तो सबसे पहले हमें इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड पर हमें क्लिक कर लेना है, तो मैं इस पर टिक कर लेता हूं। इसके बाद आप नीचे देख सकते हैं सेलेक्ट स्टेट का ऑप्शन है, इस पर हमें क्लिक कर लेना है। इसके बाद इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है। आप देख सकते हैं अगर आप कौन से राज्य में रहते हो, कौन से स्टेट में रहते हो, आपको इसमें मिल जाएगा। आपको सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं छत्तीसगढ़ में रहता हूँ, छत्तीसगढ़ को मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। इसके बाद आपके सामने सेलेक्ट बोर्ड का ऑप्शन आ जाएगा, तो इस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो मैं क्लिक कर लेता हूँ। तो आपके स्टेट के हिसाब से इसमें बोर्ड शो होने लगेगा, आप देख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इसका phone name C S P D C L का जो फ़ोन नेम होता है, आप देख सकते हैं Chhattisgarh state power distribution company L T D इसका फ़ोन नेम होता है। इसके बाद आपको इस पर क्लिक कर लेना है, तो मैं क्लिक कर लेता हूँ। इसके बाद हमें बीपी नंबर डालना पड़ेगा, जिसे हम सर्विस क्रमांक कहते हैं। जो बीपी नंबर होता है, जो सर्विस क्रमांक होता है, ये दस डिजिट का नंबर होता है। तो आप देख सकते हैं नीचे तरफ भी लिखाया हुआ है प्लीज़ इंटर your दस डिजिट बीपी नंबर या सर्विस क्रमांक, जिसे हम बीपी नंबर के नीचे इंटर करेंगे। तो मैं सर्विस क्रमांक नंबर को इसमें इंटर कर लेता हूँ। तो इसमें मैं अपना जो सर्विस क्रमांक नंबर होता है इसको मैं इसमें इंटर कर दिया हूँ, आप देख सकते हैं, आपको भी कर लेना है। इसके बाद हमें प्रोसेस पर क्लिक कर लेना है, तो मैं प्रोसेस पर क्लिक कर लेता हूँ।
इसके बाद आप देख सकते हैं इसमें जो कस्टमर का डिटेल्स होता है इसमें शो हो जाता है। आप देख सकते हैं जो बिजली बिल में जो कस्टमर का डिटेल्स होता है इसमें भी शो होने लगता है, आप देख सकते हैं। तो इसके बाद आपको मिला लेना है, जो नेम होता है इसको मिला लेना है, जो डेट होता है इसको भी आपको कर लेना है और जो बिल नंबर होता है इसको भी मिला लेना है। जो बिल नंबर होता है ये बिल क्रमांक होता है, जो बारह डिजिट का जो नंबर होता है इसको आपको मिला लेना है। फिर बिल डेट आपको मिला लेना है। इसके बाद आपको जो बिल का समय होता है इसको मिला लेना है और नीचे आप देख सकते हैं जितना भी आपके बिल में जो पैसे आया है, कितने पैसे आया है, ये नीचे शो होने लगेगा। आप देख सकते हैं जो मेरे बिल है इसमें आया है एक सौ नब्बे रुपया, तो इसमें एक सौ नब्बे रुपया शो होने लगेगा। इसके बाद प्रोसेस टू पे पर क्लिक कर लेना है, तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। तो इस पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने इस प्रकार का इंटरफेस आ जाता है। आप देख सकते हैं paytm बैलेंस का ऑप्शन आ जाता है। अगर आपके paytm में पैसे हैं तो इसमें से डायरेक्ट आप कर सकते हैं, पे कर सकते हैं। अगर नीचे तरफ और ऑप्शन है, आप देख सकते हैं बैंक अकाउंट से कर सकते हैं, डेबिट कार्ड से कर सकते हैं, क्रेडिट कार्ड से कर सकते हैं। आपके सामने और दो तीन ऑप्शन आ जाता है। तो मैं paytm से करना चाहता हूँ तो नीचे तरफ पे पर आपको क्लिक कर लेना है। तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। मैं अपने paytm बैलेंस से ही पैसे पेड करना चाहता हूँ तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। तो मैं पे पर क्लिक कर लिया हूँ। ये थोड़ा सा प्रोसेस ले रहा है, आप देख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं जो मैं अभी बिल पे किया हूँ ये सक्सेसफुल हो गया है और ऊपर तरफ लिखाया हुआ है, आप देख सकते हैं एक सौ नब्बे रुपया जो अभी मैं बिल पे किया हूँ ये सक्सेसफुल हो गया है। अगर आप इस बिल को आप शेयर करना चाहते हैं या अपने मोबाइल में सेव करना चाहते हैं तो आपको यू डिटेल्स पर आपको क्लिक कर लेना है। तो मैं इस पर क्लिक कर लेता हूं और आप कहीं शेयर करना चाहते हैं तो नीचे तरफ ऑप्शन है, व्यू डिटेल्स का ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक कर लेना है। तो मैं यू डिटेल्स पर क्लिक कर लिया हूं और आपके सामने तीन चार ऑप्शन ऐसे आ जाएगा शेयर करने के लिए, व्हाट्सअप, इंस्टाग्राम, जीमेल, आप मैसेंजर, आप देख सकते हैं। आप इनमें से कहीं भी आप शेयर कर सकते हैं। और वीडियो आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करना और अपने दोस्तों के पास शेयर करना। थैंक्स।